स्वागत है आप सभी का XPclasses में। आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा 11 की sanskrit के अंतर्गत पहला अध्याय वन्दना। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं चेतन प्रताप एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं XPclasses में। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वे सब्सक्राइब जरूर करें और हमारी इस तरीके से सहायता करें। तो चलिए शुरू करते हैं। विश्वानी, विश्वानी माने होता है संपूर्ण, समस्त। विश्वानी देव सवितर दुरितानी पराशुभ यत भद्रम तन्न आशुभ। विश्वानी माने समस्त यह संपूर्ण, देव माने देवता, सविता, सविता माने होता है सूर्य। अब यहां सूर्य देव से प्रार्थना की गई कि हे सूर्य, विश्वानी देव सवितर दुरितानी, दुरितानी माने होता है पापों को, पराशुभ माने दूर करो या हटा दो। कि हे सूर्यदेव, विश्वानी माने समस्त पापों को, दुरितानी माने पापों को, पराशुभ माने हटा दो या दूर करो। कि हे सूर्यदेव समस्त पापों को हटा दो, हमारे समस्त पापों को हटा दो या दूर कर दीजिए। यत भद्रम, यत माने जो, भद्रम माने कल्याणकारी, तन्न, अब यहां तन्न का मतलब है तत् ना, यानी तत् का मतलब होता है वह और ना का मतलब होता है हमें। तत् यानी वह हमें, आशुभ का मतलब होता है प्रदान करना। विश्वानी देव सवितर दुरितानी पराशुभ, हे सूर्यदेव समस्त, हमारे समस्त पापों को पराशुभ करो अर्थात दूर करो। यत भद्रम, और जो भद्रम हो माने कल्याणकारी हो, तन, तन्न आशुभ, वह हमें प्रदान करो। तो अगला पद देखें। ईशावास्यमिदं सर्वं यत् किंच जगत्याम जगत्याम जगत। ईशावास्यमिदं, ईशा माने ईश्वर से, वास्यम यहां इसका है वास्यम, वास्यम माने व्याप्त है यानी व्याप्त है। इदम माने होता है इदम, इदम माने होता है यह, और सर्वम माने समस्त। यत माने होता है जो, किंच माने, यत माने जो और किंच माने कुछ भी। जगत्याम, जगत्याम का अर्थ है संसार में, और जगत का अर्थ है ये जो जगत यानी जो चर और अचर से व्याप्त जगत है वो जगत।
कि यहां कहा गया ईशावास्यम इदम सर्वम यत किंच जगत्याम जगत, कि ये जो संपूर्ण इस समस्त जगत में जो कुछ भी जगत है, यानी जो कुछ भी जगत का इधर अर्थ है जड़ चेतन, जो कुछ भी जड़ जड़ चेतन है उन सभी में सर्वम में ईशावास्यमिदम यानी ईश्वर का वास है, यानी उस परमात्मा का इस संसार में जो कुछ भी जड़ चेतन है सब में वास है। तीन त्यक्तीन भुंजीथा, भुंजीथा माने भोग करो, उपभोग करो, तीन माने इन सब का, भुंजीता, भुंजीता, भुंजीथा का मतलब है भोग करो, मां माने मत, इन और त्यक्तीन का मतलब होता है त्याग भावना से, इन सब का त्याग भावना से भोग करो। मां गृधा, मां माने मत, गृधा माने लोभ या लालच, लोभ मत करो। कश्यस्विद धनम, किसका धन है, यानी ये कहा गया है कि ये जो धन है वो किसका है, अर्थात ये समस्त जगत में जो भी संप्रदाय हैं उस पर किसी का अधिकार नहीं, उस पर केवल ईश्वर का अधिकार है। इसलिए क्योंकि ईश्वर सर्व जगत में व्याप्त है, इसलिए समस्त चीजों को त्याग की भावना से भोग करो। ईशावास्यमिदम सर्वम, कि इन सब में ईश्वर का वास है। यत किंच, यत माने जो, किंच माने जो कुछ भी, किंच माने कुछ भी, जो कुछ भी जगत्याम जगत, जो कुछ भी जगत में है जड़ और चेतन रूप, उन समस्त में ईश्वर का वास है। तेन त्यक्तेन भुंजीथा, इन सब का त्याग भावना से भोग करो यानी उपभोग करो। मां गिरथा, लालच मत करो। कश्यस्विद धनम, धन किसका है, यानी सब कुछ ईश्वर का है, ईश्वर प्रदत्त इन समस्त संप्रदायों पर किसी का अधिकार नहीं। इसका अर्थ यह है इतने का। तो अब ये समझ में आ गया होगा आपको शायद। अब आगे अगले पद में बढ़ते हैं। सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यम करवावहै तेजस्वी नाधीतमस्तु वा मा विद्वा विदुषावहै। समझे, सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यम करवावहै तेजस्वी ना वधीतमस्तु मा विदुषावहै। यानी सह ना भवतु, ना भवतु यानी नौ, नौ अवतु, अवतु माने रक्षा करें, नौ माने हमारी। अब यहां दो, नौ माने दो लोगों की, यानी हम दोनों की रक्षा करें, सह माने साथ साथ, कि हम दोनों की साथ साथ रक्षा करें। सहना भवतु, हे ईश्वर। अब यहां प्रार्थना की है गुरु और शिष्य ने, ईश्वर से कहा है कि हे ईश्वर, सहना भवतु सहनौ भुनक्तु, नौ माने हम दोनों, हमारी साथ साथ रक्षा करें, हमारे हमारा साथ साथ भुनक्तु माने पालन करें। सह वीर्यम करवा वह, और सह वीर्यम करवा वह, वीर्य माने, वीर्यम का अर्थ इधर शक्ति या पौरुष या पुरुषार्थ या बल, कि हम साथ साथ बल को प्राप्त करें। करवा वह माने प्राप्त करें। सह वीर्यम करवा वह, तेजस्वी माने तेजोमयी, ना नावधीतमस्तु, यहां इसको जरा तोड़ेंगे हम लोग और इसको क्या करेंगे, यहां नाव का मतलब है नौ प्लस अधीतम, अधीतम और मस्तु में अस्तु है, अस्तु का मतलब है होना, अस्तु का मतलब है हो, और अधीतम का मतलब है पढ़ी हुई, पढ़ी हुई विद्या, और नौ का मतलब है हम, हमारी या हम दोनों की, ठीक है, नौ का मतलब है हम दोनों की, यानी जो हमारा पढ़ा हुआ ज्ञान है वो तेजोमयी हो, तेजस्वी हो। मां माने मत, विदुष विदुषा बहे माने हम विद्वेष ना करें, हम द्वेष ना करें। यानी ईश्वर से गुरु और शिष्य प्रार्थना करते हैं कि सहनावतु, कि हमारी साथ साथ रक्षा करें, सहनौ भुनक्तु, हम हमारा साथ साथ पालन करें, सह वीर्यम करवा बहे, और हम साथ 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 हम बल यानी पौरुष को प्राप्त करें। फिर आगे कहते हैं तेजस्वी नावधीतमस्तु, यानी जो हमारा ज्ञान है, हम हमारा जो अध्ययन है, जो हमारी विद्या है, पढ़ी हुई जो विद्या है, यानी जो हमारा अध्ययन है, जो हमारा ज्ञान है, वह तेजस्वी हो, तेजयुक्त हो। माँ विदुषा वह, और माँ माने मत, विदुषा वह माने हम दोष द्वेष ना करें, यानी हमारा परस्पर कोई द्वेष ना हो, एक दूसरे से कभी बुराई ना हो, हम हमेशा साथ रहें। अगला पद देखें, इसमें प्रार्थना की गई है कि भगवान आप हम दोनों गुरु और शिष्यों की साथ साथ रक्षा करें, साथ साथ पालन करें, हम दोनों साथ साथ बल या शक्ति या पौरुष कुछ भी कह लें, वीर्यम का यही अर्थ होता है, हम दोनों साथ साथ बल और पौरुष को प्राप्त करें, हम दोनों का अध्ययन तेजयुक्त हो, हम दोनों परस्पर द्वेष न करें। तो ये समझ में आ गया है कि हे ईश्वर, हम दोनों यानी गुरु और शिष्यों की साथ साथ रक्षा करें, साथ साथ पालन करें, हम दोनों साथ साथ बल अर्थात पुरुषार्थ प्राप्त करें, हम दोनों का अध्ययन तेजयुक्त हो, हम दोनों परस्पर द्वेष ना करें। यानी हमारा साथ साथ पालन, रक्षण, हमें बल प्रदान करें, हमारी विद्या तेजस्वी हो, हम कभी एक दूसरे से द्वेष ना करें। आगे देखें, उत्तिष्ठ उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य वरान निबोधत, उठो कि हे मनुष्य उठो, जागृत जागो अर्थात होश में आओ, उठो माने परिश्रम करो, उठो का अर्थ है परिश्रम करो, उठो परिश्रम करो, जागो यानी सजग रहो, प्राप्त माने प्राप्त करो, वरान माने होता है श्रेष्ठ, निबोधत यानी जो श्रेष्ठ ज्ञान है उसे प्राप्त करो, उठो जागो और जो श्रेष्ठ ज्ञान है उसे प्राप्त करो। अगला पद देखिए, यतो यता समीहसे ततो नो अभयम कुरु सन्नः कुरु प्रजाभ्यो अभयम नः पशुभ्यः। अब आगे देखें, यतो यता माने जहां जहां से, जिस जिस से या जहां जहां से, यतो यता समीहसे माने चाहते हो कि हे ईश्वर जहां जहां से चाहते हो, ततो, ततो माने वहां वहां से, नो माने हमारी, अभयम, अभयम माने अभय, अभय प्रदान, अभय माने निर्भयता, और कुरु माने करो, कि हे ईश्वर हे भगवान आप जहां जहां से चाहते हो वहां वहां से हमें अभय करो माने निर्भय कर दो। सन्नह, इसमें इसको तोड़ेंगे, सन का मतलब होता है कल्याण और नह का मतलब होता है हमारा, कि हमारा या हमें। सन्नह कुरु कि हमारा कल्याण करो, प्रजाभ्यो, सन्नह कुरु प्रजाभ्यो अभयम ना पशुभ्या, कि हमारी प्रजा का यानी हमारी संतान का कल्याण करो। अभयम ना पशुभ्या, और हमारे पशुओं की रक्षा करो, और हमारे पशुओं की रक्षा करो। अभयम ना, ना माने हमारे, पशुभ्या माने पशुओं की, यानी हमारे, हमारी प्रजा का कल्याण करो और हमारे पशुओं की रक्षा करो। तो इस तरीके से इसमें कहा गया कि हे ईश्वर आप जहां जहां से चाहे तो वहां वहां से हमें अभय कर दो, निर्भय कर दो। सन्नाह कुरु प्रजाभ्यो, हमारी प्रजा का, हमारी संतान का कल्याण करो। अभयम सन्नाह कुरु प्रजाभ्यो, कि हमारी संतान का कल्याण करो। अभयम नः पशुभ्या, और हमारे पशुओं का को अभय दो, यानी हमारे पशुओं को भयमुक्त कर दे। तो इस तरीके से ये जो आपका चैप्टर है वो पूरा होता है। आशा है ये चैप्टर आपको पूरा पसंद आया होगा, पूरा समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आगे अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।